तो चलो फाइनली जैसे तैसे न करके Cody Rhodes को फाइनली उनका मैच मिल चुका है roman reigns के अगेंस्ट। दोबारा उनको मौका मिल चुका है उस अनडिस्प्यूटेड चैम्पियनशिप को कैप्चर करने में एंड अपनी स्टोरी को फिनिश करने के लिए। लेकिन क्यों Cody Rhodes को इस साल अपनी स्टोरी फाइनली फिनिश कर देनी चाहिए, इसके पीछे कुछ आपको रीजंस बताऊंगा इस वाले वीडियो में, क्यों Cody Rhodes को ज़रूरत है अपनी स्टोरी को फिनिश करने की, कमाल की चीज़ों के बारे में एंड स्टोरी लाइन के बारे में बात करेंगे। तो जल्दी से आप लोग जो है वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो देखो Cody Rhodes and Roman Reigns का मैच ऑफिशियल हो चुका है Wrestlemania में एंड अब भले इनका टैग टीम मैच हो या फिर कोई भी चीज़ हो, लेकिन Wrestlemania के नाइट टू में roman reigns का मैच होगा ही एंड Cody Rhodes का मैच नाइट वन पर ये टैग टीम मैच करे या फिर ना करे, लेकिन नाइट टू के ऊपर इन दोनों का सिंगल्स ही मैच होगा एंड अब इसमें तो कोई चेंज नहीं होगा अभी के लिए, लेकिन ये फ़िलहाल चीज़ें हैं। एंड पिछले साल Cody Rhodes अगर roman reigns को हरा देते तो ये चीज़ ज़्यादा सेंस नहीं बनाती, फिर पिछले ही साल Cody Rhodes को जो है कुछ टाइम बाद फैंस हेट करने लग जाते हैं। एंड अभी इसके बाद WWE ने जो है बहुत सारी अच्छे से स्टोरी बिल्ड करी कि कैसे मतलब एक साल के अंदर मतलब Cody Rhodes आकर इतने सारी चीज़ें करते हैं, ब्रॉक लेसनर को हराते हैं, सेथ रॉलिंस को हराया बार बार एंड फिर जाकर वो roman reigns को हराएंगे। तो then ये चीज़ें जो है मतलब डायरेक्टली Cody Rhodes को एक WWE ने सबसे बड़ा रॉकेट पुश दिया एंड फिर जाकर उन्होंने roman reigns को डिथ्रोन किया। तो ये बात उनके कैरेक्टर के लिए भी अच्छी नहीं होती। एंड फिर जाकर जो है जिस तरीके से इस स्टोरी को WWE ने डेवलप किया, फिर जाकर इसको जो है काफ़ी अच्छा फैंस का सपोर्ट मिला एंड फिर जाकर Cody Rhodes धीरे धीरे पूरे एक साल पर इस कहानी को बनाते गए एंड फिर जाकर उन्होंने फिर अभी कुछ महीने पहले क्राउड को फिर एक बार ये चीज़ रियलाइज़ करी कि उनको अपनी स्टोरी फिनिश करनी है, अपने फादर का ड्रीम पूरा करना है एंड क्यों Cody Rhodes को, रोड्स को फिनिश करनी है स्टोरी। इसके बीच फैंस में बहुत तगड़ा इंटरेस्ट Cody Rhodes ने दिलवाया एंड WWE ने ये स्टोरी काफ़ी कमाल की बनी जिसमें फैंस का डेफिनेटली हंड्रेड एंड वन परसेंट बहुत इंटरेस्ट है। एंड इसका हम एग्जांपल देख रहे हैं एक ऐसा we want Cody का हैशटैग चल रहा था। तो ये फिलहाल कुछ चीज़ है एंड Cody Rhodes की ये जो एक साल की पूरी स्टोरी है वो सच में काफ़ी अच्छे तरीके से WWE ने बुक करी एंड अब जाकर इस कहानी को एंड होना ही चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से रॉक के रिटर्न के बाद उनको नेगेटिव चीज़ों का सामना करना पड़ा, WWE को प्लान्स चेंज करने पड़े, ये सभी चीज़ दिखाती है कि किस तरीके से क्राउड Cody Rhodes के पीछे पागल हो चुके हैं कि भाई इसी बंदे को अपनी स्टोरी को फिनिश करना चाहिए, चाहे भले कोई भी आ जाए। तो रॉक जो कि हॉलीवुड के इतने बड़े मेगा स्टार है जिसको सभी बंदे पसंद करते, जो भले WWE भी ना देखता हो, उस बंदे को भी रॉक पता है कौन है, तो उस बंदे को हेट कर रहे हैं सिर्फ Cody Rhodes की वजह से। एंड Cody Rhodes के पीछे अब फैंस पागल है कि Cody Rhodes ही roman reigns के अगेंस्ट जाने चाहिए।
एंड इसीलिए Cody Rhodes का एंड Roman reigns का मैच तो ऑफिशियल हो चुका है। एंड WWE जानबूझ के Cody Rhodes के बीच में इतने सारे जो हैं ये सारी चीज़ें कर रही है WWE जानबूझकर Cody Rhodes के स्टोरी के अंदर इस रोड टू Wrestlemania में बहुत ज़्यादा दिक्कतें खड़ी करने वाली है। इसलिए रॉक का भी उन्होंने हील टर्न करवाया है। तो ये जो सिंपल स्टोरी एक सभी को लग रही थी वो और भी डिफरेंट एंगल जगह पर जो है मोड़ लेने वाली है। हर स्मैकडाउन में हर एक हफ्ते में स्टोरी अलग अलग मोड़ लेगी एंड यही स्टोरी की सबसे बड़ी कमाल की चीज़ होगी। एंड ये Cody Rhodes के लिए बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी क्योंकि उनके लिए धीरे धीरे चीज़ आसान नहीं होगी, लेकिन एट the end उनको Wrestlemania में अपनी स्टोरी फिनिश करनी ही पड़ेगी क्योंकि अब क्राउड उनके पीछे बहुत पागल है एंड इतना सपोर्ट है क्राउड का Cody Rhodes के बीच। एंड अब जाकर Wrestlemania में Cody Rhodes हार जाते हैं roman reigns से, तो then Cody Rhodes का कुछ नहीं हो सकता WWE में। Cody Rhodes के पीछे अब फैन जो है पागल नहीं हो, हो जाएंगे एंड फिर Cody Rhodes के साथ जो है मे बी अब उनका डाउनफॉल भी हो सकता है। एंड इससे बुरी चीज़ Cody Rhodes के पूरे लाइफ के अंदर नहीं हो सकती, उनके WWE की करियर में इससे बड़ी चीज़ उनके लिए कोई हो नहीं सकती कि वो दोबारा roman reigns से Wrestlemania के अंदर मैच हारे। पिछले साल Cody Rhodes को काफ़ी अच्छा सपोर्ट था, लेकिन इस साल जो सपोर्ट है वो कुछ भी नहीं है, मतलब उससे बहुत ज़्यादा इस साल Cody Rhodes को सपोर्ट मिल रहा है। एंड अब Cody Rhodes को अपनी फिनिश स्टोरी करनी ही पड़ेगी। लेकिन इस बार Cody Rhodes अगर हारते तो ये उनके कैरेक्टर के लिए भी कोई चीज़ बड़ी, मतलब बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी कि Cody Rhodes हार जाते हैं तो उनके पूरे जो है इस स्टोरी के ऊपर बहुत एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। एंड मतलब Cody Rhodes मानो Wrestlemania में हार जाते हैं roman reigns से, इसके बाद Cody Rhodes कभी ना कभी तो आएंगे ही रॉ पर स्मैकडाउन पर, तो किस मुँह से वो आएंगे एंड क्या वो बात कहेंगे। मतलब Cody Rhodes भी खुद सोच रहे होंगे भाई मैं बोलूँ क्या, क्या बोलूँ कि मैं अपनी स्टोरी दोबारा फिनिश नहीं कर पाया। तो मतलब किस तरीके से क्राउड उनको रिएक्ट करेगी, खुद Cody Rhodes भाई इस चीज़ को भी सोच रहे होंगे कि मतलब उनको क्या बोले, किस तरीके से जवाब दे क्राउड को कि वो अपनी स्टोरी दोबारा फिनिश नहीं कर पाए। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है Cody Rhodes के लिए भी। एंड इवन अभी फ़िलहाल वो एक परफेक्ट टाइम आ चुका है Cody Rhodes के लिए जब वो अपनी स्टोरी फिनिश करें। एंड इसके बाद अगर आप सोच रहे हो कि roman reigns हारेंगे तो roman reigns के लिए बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी, चैम्पियनशिप ले जाए roman reigns के पास से अलग हो जाएगी, रॉक साथ में तो क्या होगा, roman reigns का कैरेक्टर सारा ख़त्म हो जाएगा, एंड होगा। तो नहीं, ऐसी चीज़ नहीं होगी, roman reigns के लिए भी और बड़ी चीज़ें हैं, रॉक है, ब्लड लाइन है, तो इसमें भी roman reigns इन्वॉल्व हो सकते हैं। लेकिन अगर Cody Rhodes हारते हैं तो इसके बाद Cody Rhodes क्या करेंगे, किसी सुपरस्टार के साथ नॉर्मल राइवलरी करेंगे एक साल, या फिर क्या करेंगे बाकी वो। एंड फिर जाकर तो उनको WWE ऐसी छोटी मोटी स्टोरीज में डालेगी तो then ये कुछ उनके साथ सीन हो सकता है। लेकिन अब पता नहीं इसके बाद Cody Rhodes के पास मुझे नहीं लगता कि कभी भी इतना बड़ा मौका उनके पूरे WWE करियर में आएगा कि वो इतने पीक पर होंगे चैम्पियनशिप को जीतने के लिए। एंड ये एक परफेक्ट टाइम, परफेक्ट प्लेस है Cody Rhodes के लिए कि वो अपनी स्टोरी को फिनिश करे, अपने फादर का वो ड्रीम पूरा करें एंड फाइनली एक फुल स्टॉप लगा दे अपनी स्टोरी के ऊपर एंड अपनी स्टोरी को फिनिश करें। एंड मेरे ख्याल से कुछ ये रीजंस थे कि क्यों आखिरकार Cody Rhodes को Wrestlemania 40 के अंदर अपनी स्टोरी को फिनिश करना चाहिए। बाकी आपको क्या लगता है कि Cody Rhodes अपनी स्टोरी को Wrestlemania में फिनिश कर पाएंगे या फिर नहीं, आपकी ओपिनियन बताना। एंड फिलहाल आज की वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।